Hello class, welcome to my YouTube channel Namaste History. आज हम जो पढ़ने जा रहे हैं टॉपिक दैट इज़ federalism. ये क्लास टेंथ का चैप्टर नंबर टू है POLITY का। इससे पहले मैंने इसके तीनों पार्ट अपलोड कर दिए हैं, federalism वन, टू एंड थ्री। वो आप ऊपर आई बटन पे क्लिक करेंगे तो आपको तीनों पार्ट देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अब देखो, सबसे पहले मैंने कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बनाए हैं आप लोगों के लिए, जिससे कि हमेशा इससे क्वेश्चंस आते हैं। NTSE लेवल पे जो बच्चे पेपर देंगे उनके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है सारे पॉइंट। ठीक है, तो सबसे पहले हमें क्या देखना है कि पंचायती राज सिस्टम किससे आया था, किस अमेंडमेंट से आया था। तो answer is inserted by seventy third amendment act 1992, याद रहेगा। It is given under part 9 of the constitution. Again very important कि पंचायती राज सिस्टम किसमें गिवन है, under part 9 of the Indian constitution. फिर शेड्यूल नंबर 11 है, शेड्यूल नंबर 11 है ऑफ द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, जिसमें पंचायती राज सिस्टम गिवन है। अब देखो, कोई एक याद कर लो, अगर आपको पार्ट याद हो जाएगा तो शेड्यूल उसका उल्टा है, आई एक्स और एक्स आई, इस तरीके से याद कर लो कि पार्ट 9 है और इधर शेड्यूल 11 है। अगर आपको शेड्यूल 11 याद हो जाए तो उसको उल्टा कर लो, पार्ट 9 है, ऐसे करके याद कर सकते हो। नेक्स्ट है पंचायती, नेशनल पंचायती राज डे कब हम मनाते हैं, twenty fourth of April. Most important questions हैं ये सब। किसकी रिकमेंडेशन से मेजरली पंचायती राज सिस्टम भारत में इंप्लीमेंट हुआ था? The answer is Balwant Rai Mehta committee. Most important again, the answer is Balwant Rai Mehta committee. पहला स्टेट जिसने पंचायती राज सिस्टम को इंप्लीमेंट किया था वो है आपका राजस्थान, सबसे पहला स्टेट। और सेकंड स्टेट अगर कोई आपसे पूछे, वैसे नहीं पूछेंगे, यही क्वेश्चन आता है कि पहला स्टेट कौन सा था जिसने पंचायती राज सिस्टम इंप्लीमेंट किया, राजस्थान। लेकिन अगर हमसे कोई पूछे सेकंड स्टेट कौन सा, तो आंसर इज आंध्र प्रदेश। क्लियर है। पंचायती राज सिस्टम आपका आर्टिकल नंबर 40 में आता है। आर्टिकल 40 बेसिकली क्या, गांधीयन प्रिंसिपल्स हैं। गांधीयन प्रिंसिपल्स हैं जो कि directive principles of state policy के अंदर आते हैं। ये बताते हैं कि ये ड्यूटी है स्टेट की, it is the duty of the state to provide a Panchayati Raj system. It given under article number 40, again most important. ये कुछ टॉपिक्स थे जो हमें पंचायती राज सिस्टम के बारे में पता होने चाहिए कि ये हमारा पंचायती राज सिस्टम है। ठीक है, अब देखो सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट 1992 मतलब पंचायती राज। इसको देखो एक टर्म कभी-कभी कंफ्यूज करने के लिए आती है कि डीसेंट्रलाइजेशन क्या होता है या सेंट्रलाइजेशन क्या होता है। तो पहले समझते हैं डीसेंट्रलाइज। डीसेंट्रलाइज का मतलब समझ में आ रहा है आपको कि पावर को बांट दिया गया, सेंट्रल में भी है, स्टेट में भी है और लोकल में भी है। दैट इज डीसेंट्रलाइजेशन। अगर हम बात करें सेंट्रलाइजेशन की तो पावर एक बंदे के हाथ में, जैसे कि हम कहते हैं ना सेंट्रलाइज्ड एसी लगा हुआ है, तो एक जगह लगा है, वो सब जगह नहीं लगा है। तो सेंट्रलाइज मतलब एक ही जगह पे, डीसेंट्रलाइज मतलब बहुत सारी जगहों पे। तो सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट 1992 पंचायती राज का जो सिस्टम है ये बताता है कि हमने डीसेंट्रलाइजेशन है, also called as the democratic decentralisation. इसमें हमने क्या दिया है, थ्री टीयर सिस्टम दिया है पंचायती राज का, अभी हम आगे देखेंगे। पंचायत इलेक्शन होंगे हर पाँच साल पे। रिजर्वेशन है इसमें एस सी, एस टी और वुमेन्स के लिए not less than thirty three percent. To appoint a state finance commission to constitute district planning committees. ये सब POLITY के टॉपिक्स हैं, हमें अभी यहाँ याद नहीं करने, जस्ट हमें पता होना चाहिए फाइनेंस कमीशन क्या होता है, कौन बनाता है, दैट्स, दैट्स इट कि फाइनेंस कमीशन किसके अंडर में आता है, ठीक है। तो फाइनेंस कमीशन में बताया तो यहाँ प्रेसिडेंट एक फाइनेंस कमीशन बनाता है अंडर आर्टिकल 280, ठीक है, ये ध्यान रखेंगे। To constitute district planning committee, तो डिस्ट्रिक्ट प्लानिंग कमेटी बनाई जाती है। देखो मैंने क्वेश्चन भी दिया है कि व्हाट इज डेमोक्रेटिक डिसेंट्रलाइजेशन। अगर क्वेश्चन आता है आपके पास कि डेमोक्रेटिक डिसेंट्रलाइजेशन क्या है तो आप ये लिख सकते हो, इसे नोट डाउन कर लीजिएगा। When some power is taken away, कुछ पावर्स ले ली गई सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट से, हमने लोकल को दे दी, उसे हम क्या बोलते हैं, डिसेंट्रलाइजेशन। इसके पीछे बेसिक आइडिया क्या है, that there are large number of problems and issues which are settled at the local level. क्या होता है कि लोकल लेवल पे चीज़ें अच्छे से समझ में आ जाती हैं। जैसे कि मान लीजिए मोदी जी हैं या पीएम जो भी हैं हमारे देश के, वो सब जगह तो जाएँगे नहीं, तो उसी लिए आईएएस होते हैं, पंचायत होती हैं, जगह जगह लोकली चीज़ें लोकल वालों को ही पता होती हैं। जैसे मैं कहीं घूमने जाऊं, वहाँ मुझे कोई गाइड मिले, मान लो मैं आगरा जाऊं, वहाँ मुझे कोई गाइड मिले, तो वो मुझे आगरा के बारे में अच्छे से बता सकता है। यही बात है, the basic idea behind decentralise that there are large number of problems and issues which are settled at the local level. People have better knowledge of problem in their locality. लोगों को अपनी लोकेलिटी के बारे में बहुत अच्छे से पता होता है कि हमें कैसे करना है इन चीज़ों को। तो देख रहे हो ना, फेडरलिज्म का मतलब समझ रहे हो, अब पावर देखो ग्रास रूट लेवल तक आ गई, नीचे तक पावर आ गई है, ठीक है। At the local level it is possible for the people to directly participate in decision making. बहुत अच्छी बात है कि लोकल लेवल, लोकल लेवल पे क्या होता है, नीचे लेवल पे लोग डायरेक्टली पार्टिसिपेट करते हैं कि भाई ऐसे नहीं होना चाहिए, ऐसे होना चाहिए, इस तरीके से काम होना चाहिए, ये पॉलिसी इंप्लीमेंट करनी चाहिए। Panchayat in the village and municipality in the urban area were set up in all the states, but these states were directly under the control of the state government. ठीक है, पंचायत और म्यूनिसिपैलिटीज बनाई गई, बट वो किसके अंडर में आती हैं, स्टेट गवर्नमेंट के अंडर में आती है। ये हमें याद रखना है, ठीक है, याद रहेगा ये। चलिए आगे बढ़ते हैं।
अब आपको एक थ्री टीयर स्ट्रक्चर दिख रहा होगा। सबसे नीचे है ग्राम पंचायत, उससे ऊपर है पंचायत समिति, उससे ऊपर है जिला परिषद। ग्राम पंचायत, फिर पंचायत समिति, उसके ऊपर है जिला परिषद। तो ग्राम पंचायत बेसिकली गांव के लेवल पे है। जब बहुत सारे गांव मिलके एक साथ आ जाते हैं तो तहसील बन जाती है, उसे हम क्या बोलते हैं, पंचायत समिति या ब्लॉक लेवल पे। और उसके ऊपर सबसे ऊपर होता है अपना जिला, दैट इज जिला परिषद, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे। तो ये क्लियर हुआ कि ये थ्री टीयर सिस्टम कैसे है। ओके, आगे बढ़ो। सबसे पहले ग्राम पंचायत। देखो एक बहुत बड़ा डिफरेंस होता है, लोगों को समझ नहीं आता ग्राम पंचायत और ग्राम सभा में क्या अंतर है। देखो ग्राम पंचायत और ग्राम सभा, ग्राम सभा में क्या होता है, जितनी भी एडल्ट पॉपुलेशन है ना विलेज की, जो 18 साल से ऊपर हैं गांव के अंदर, वो सारे ग्राम सभा के मेंबर हैं। पहली बात, जितने भी लोग गांव के अंदर 18 साल से ऊपर के हैं वो सारे ग्राम सभा के मेंबर हैं, पहली बात। दूसरी बात कि यही लोग, यही लोग मिलके किसको इलेक्ट करते हैं, पंचायत को, या हम कह सकते हैं किसको इलेक्ट करते हैं, अपने सरपंच को। तो समझ में आया कि जो ग्राम सभा होती है ना, ग्राम सभा ये इलेक्ट करती है सरपंच। और ग्राम सभा में कौन होता है, जितनी भी 18 साल से ऊपर के लोग हैं गांव में, वो सारे ग्राम सभा के मेंबर होते हैं। और वो ही किसे इलेक्ट करते हैं, ग्राम, और सॉरी वो किसे इलेक्ट करते हैं, सरपंच को। सरपंच समझते हैं ना, मुखिया होता है, पंचायत में बैठा होता है, सात लोग होते हैं, ठीक है। और आगे एक क्वेश्चन और बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है for NTSE, the legislature of gram panchayat is. Gram panchayat का लेजिस्लेचर क्या है, बहुत ऑप्शंस आएंगे आपके पास, जिला परिषद, सीएम ऑफिस, इस टाइप के ऑप्शंस आएंगे। एक छोटा सा ऑप्शन ये भी होगा। तो आंसर है भैया ग्राम पंचायत का लेजिस्लेचर ग्राम सभा ही होती है। लेजिस्लेचर मतलब क्या, जहां पे कानून बनता है। और ये हम आगे पढ़ेंगे ग्राम सभा कैसे होती है। देखो मैंने यहाँ लिख भी दिया है ग्राम सभा की definition. Comprise the adult population of village above 18 years. जितने भी लोग 18 साल से ऊपर के हैं वो ग्राम सभा के मेंबर हैं। Comprise the adult population of the village above 18 years. तो आपको समझ में आया कि ग्राम पंचायत का हेड कौन होता है, सरपंच होता है। यहाँ लिख नहीं पाऊंगा मैं, थोड़ा सा जगह नहीं है। ग्राम पंचायत का हेड समझ में आया कौन होता है, सरपंच होता है। क्लियर हो गया ये, ठीक है। तो ग्राम पंचायत का हेड है सरपंच। अगेन इसे देख लो एक बार, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। Legislature of gram panchayat is gram sabha, confuse नहीं होना है बिल्कुल। ये क्वेश्चन NTSE में आता है, legislature of gram panchayat is, answer is gram sabha. चलिए आगे बढ़ते हैं।
अब आती है उसके बाद पंचायत समिति, इसको हम ब्लॉक समिति भी बोलते हैं, इसको हम मंडल समिति भी बोलते हैं, ठीक है। अब आप ये देखो, ये आ गई आपकी पंचायत समिति। पंचायत समिति है, इसे ये ब्लॉक लेवल पे होती है, या हम ये कह सकते हैं इसको मंडल समिति भी बोलते हैं, ठीक है। तीन नाम हो गए इसके। अब आगे बढ़ो, देखो कई सारी ग्राम पंचायतें, बहुत सारी ग्राम पंचायतें इकट्ठी होकर क्या बनाती हैं, पंचायत समिति या ब्लॉक समिति या मंडल समिति। अब इसमें क्या होता है, the members elected by panchayat member in that area. अब वो उनमें आपस में इलेक्शंस होते हैं। ये सारी पंचायत समितियां क्या मिलके क्या बनाती हैं, जिला परिषद। तो ये पंचायत समिति में देखो क्या होता है, जितने भी मेंबर्स, जैसे सपोज that एक एरिया है उसमें बहुत सारे गांव हैं, तो उस गांव में तो ग्राम सभा होगी। अब मान लो पाँच दस गांव मिलके एक उनका ब्लॉक समिति बनी। अब वो ब्लॉक समिति कहाँ होती है, तहसील लेवल पे होती है। तो उस तहसील लेवल पे क्या होता है, उनके जो भी मेंबर्स होते हैं, तो उसमें कुछ मेंबर्स तो क्या होंगे आपके, इसके जाएंगे ग्राम पंचायत के, और जितने भी वहाँ पे इलेक्टेड मेंबर्स हैं उस एरिया के, आइदर एमपी आइदर एमएलए, जो भी इलेक्टेड मेंबर है वो ऑटोमेटिकली पंचायत समिति का मेंबर होगा। आई रिपीट, जो भी इलेक्टेड मेंबर है उस जगह का, चाहे वो एमपी हो, एमएलए हो, एमएलसी हो, कोई भी हो, वो उसका मेंबर होगा, पंचायत समिति का मेंबर होगा। प्लस कौन मेंबर होंगे, जो ग्राम पंचायत के लोग गए हैं। मान लो एक ग्राम पंचायत है, उससे दो लोग उन्होंने पंचायत समिति में भेज दिए अपने, सात लोग अगर सात बैठे हैं हमारे ग्राम पंचायत में हेड हैं, तो हमने दो लोग पंचायत समिति में भेज दिए अपने गांव से, ठीक है। और इसमें आप ये देखो, अगर मैं आपको बताऊं तो पंचायत समिति बेसिकली क्या करती है, एक तरीके का कोऑर्डिनेशन करती है इन दोनों के बीच में, जिला परिषद और ग्राम पंचायत के बीच में कोऑर्डिनेशन करती है। तो समझ में आया, ग्राम पंचायत में तो हमें कुछ ज़्यादा नहीं समझना है, हमें क्या समझना है ग्राम पंचायत में सिर्फ कि लेजिस्लेचर कौन है ग्राम पंचायत का, ग्राम सभा। ग्राम पंचायत का हेड कौन है, सरपंच। और लेजिस्लेचर क्या है ग्राम पंचायत का, ग्राम सभा। अब जैसे ही ऊपर बढ़ेंगे तो थोड़ा कंफ्यूजन बढ़ता है कि पंचायत समितियां क्या हैं। तो क्या होता है, कई सारे गांव मिलते हैं, मान लो चार पांच गांव की पंचायतें वो मिलके पहुंचती हैं, एक पंचायत समिति बनाती है ब्लॉक लेवल पे, तहसील लेवल पे, ठीक है। और वहाँ पे जितने भी इलेक्टेड मेंबर हैं उस जगह के, जितने भी एमपी, एमएलए, एमएलसी कोई भी है, वो ऑटोमेटिकली इसका मेंबर होगा। और फिर इनके भी चुनाव होते हैं, और उस चुनाव में जो हेड होता है वो होता है ब्लॉक प्रमुख। मैं इधर लिख देता हूँ जिससे कि याद रहेगा। जैसे यहाँ सरपंच है ना, यहाँ पे जो इलेक्टेड हेड होगा वो होगा ब्लॉक प्रमुख, बीपी। और यहाँ जो गवर्नमेंट की तरफ से प्रिसाइडिंग ऑफिसर होगा वो होगा बीडीओ।
आ रही बात समझ में? ये रही पंचायत समितियां। अब हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं। देखो लिखा है presiding officer is BDO and elected person called as the block प्रमुख। दो होते हैं ना, ये तो गवर्नमेंट का बंदा हो गया बीडीओ, और ये कौन हो गया, ये इलेक्टेड हो गया। आ रही बात समझ में? चलो अब आगे बढ़ो। जिला परिषद का प्रिसाइडिंग ऑफिसर डीएम होता है। पहली बात, जिला परिषद का प्रिसाइडिंग ऑफिसर कौन होता है? डीएम होता है, ये याद रखना है। या हम वैसे कहते हैं सीनियर मोस्ट आईएएस होता है, लेकिन क्या है कि सीनियर मोस्ट आईएएस डीएम होता है, तो जिला परिषद का ऑटोमेटिकली मेंबर डीएम होता है। प्लस प्लस इसमें पंचायत समिति के भी रिप्रेजेंटेटिव होंगे, प्लस इसमें जितने भी उस जिले के इलेक्टेड लोग हैं वो होंगे, प्लस इसमें भी इलेक्शन होता है और इसका हेड कौन होता है? चेयरमैन। इसका हेड कौन होता है? चेयरमैन होता है। तो आपको ये बात समझ में आई कि ये जिला परिषद, पंचायत समिति और ग्राम पंचायत। अब देखो ये हमने देख लिया, प्रिसाइडिंग ऑफिसर जिला परिषद का डीएम है और पॉलिटिकल हेड चेयरमैन है। All the member of panchayat samiti, मैं आपको पहले ही बता दिया, कॉन्स्टिट्यूट जिला परिषद, सही बात है। Most of the members of Zila Parishad are elected like MP, MLA and some other officials. तो मोस्टली मेंबर्स क्या होंगे इसके? इलेक्टेड होते हैं, सभी इलेक्टेड होते, जितने भी इलेक्टेड मेंबर्स हैं वो ऑटोमेटिकली इसके मेंबर होते हैं। उस शहर के जितने भी इलेक्टेड मेंबर्स हैं वो जिला परिषद, पंचायत समिति के ऑटोमेटिकली मेंबर होते हैं। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। अब आई बात निकल के कि क्यों ग्राम सभा को हम लेजिस्लेचर भी बोलते हैं, क्यों हम ग्राम सभा को हम लेजिस्लेचर बोलते हैं ग्राम पंचायत। क्यों? क्योंकि gram sabha meet at least once in each quarter. ठीक है, तो उसे क्या है, हर तीन तीन महीने पे मिलना चाहिए। जैसे मान लो दो अक्टूबर हुई तो ग्राम सभा की एक मीटिंग हो जाए, या फिर रिपब्लिक डे है तो ग्राम सभा की एक मीटिंग हो जाए। इस तरीके से ग्राम सभा को मिलते रहना चाहिए। उसे डिसाइड करना चाहिए डेवलपमेंट वर्क जो पंचायत कर रही है, पंचायत जो भी डेवलपमेंट वर्क कर रही है वो ग्राम सभा को पता होना चाहिए। It should question and examine the decision of panchayat, कि जो पंचायत भैया काम कर रही है क्या वो काम सही हो रहा है या नहीं हो रहा है, तो वो डिसीजन भी वो चेक करती है। और लास्ट वन है it should discuss the annual financial statement of gram panchayat. क्यों एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट का मतलब है बजट। बजट क्या है ग्राम पंचायत का, वो भी डिस्कस करती है कि आपने कितना खर्चा किया है और कितना आपने इनकम करी है और कितना एक्सपेंसेस है, उसके बिल्स वगैरह चेक करती है। तो यहाँ हमने देखा कि कैसे ग्राम सभा लेजिस्लेचर है किसका, ग्राम पंचायत का। आई होप वीडियो समझ में आई होगी, वीडियो क्लियर हुई होगी। नेक्स्ट वीडियो हम इसी में जल्दी फेडरलिज्म का पार्ट नंबर फिफ्थ और लास्ट पार्ट अपलोड करेंगे, जिसमें हम म्यूनिसिपल कॉरपोरेशंस को थोड़ा सा और डिटेल में देखेंगे। तब तक के लिए ओके, थैंक यू क्लास।